आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन नियूज नेक्स्ट नाइन नियूज में बातशीत करेंगे देश के परधान मंतिर नरेंद्र मोदी और राजिस्थान के इस से आसकते बारे में वह आसंबोधित कर रहे हैं लेकिन इससे पहले कॉंग्रेस में जो हालात बने कॉंग्रेस में जो घमसान मचा है उससे मूदी जी को या फिर बीजेपी को बहुत पायदा मिले वाला कैसे आई ये बार एक से समझाते हैं दरसल ये कि सोनिया गांधी कभी भी बड़ा फैसल ले सकते हैं पार्टी से या तो पाइलेट पर एक्शन लिया जा सकता है या फिर यू कहें उन को उनके परिवार को जान से मारने की उस पर भी केंज सरकार राज सरकार ने कोई फुक्ता कदम नहीं उठाए तो ये एक निमस्तर के राजनीत है और इसकाम सब को खंडन करना चाहिए मैं कड़े शब्दों में इस प्रकार की वार्दातों की निंदा करता हूं और उमीद क एक बात तो और स्फष्ठ हो गई है समाने मुखमंद्री जी का भाषन परसों धौलपुर में हुआ और उस भाषन को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि समाने मुखमंद्री जी की नेता आधर्णिय श्रिमति सोने गानी जी नहीं है बलकि उनकी नेता वो सुन्दरा उनकी नेता सुन्या गांधी जी नहीं है बलकि उनकी नेता वसुंद्रा राजे सिंध्या जी है और एक तरफ ये कहा जा रहा है कि हमारी सरकार को गिराने का काम भाज़पा कर रही थी दूसी दरफ का जाता है कि सरकार को बचाने का काम वसुंद्र जी कर रही थी तो ये जो विरोधा भास है इसको समझाना चाहिए आप कहना क्या चाह रहे हैं ये स्पष्ट कर देना चाहिए आप सबको मालूम है सरकार बनने के बाद मैं परदेश का उपमुख मंत्री था परदेश रद्यक्ष था और 2020 में देश्ट रो राष्ट रो के मुकदमे में मेरे पर कारवाय करने की कोशिश की गई थी अनेक ऐसे प्रकरण हुए और हम सब लोग और मैं सबस्ट करना चाहता हूँ कि मैं हो हमारे कुछ साथी सरकार में नेत्रुत परिवर्तन चाहते थे अपनी बात को लेकर हम दिली भी गए और अपनी बातों को रखा उसके बाद अखिल भारतिक कॉंगेस कमिटी ने लगतार चर्चाएं हुई और आज वो दुनिया में नहीं है स्वर्ग एमद पटेल साब लेकिन उनके माद्जम से सब नेतों से मुलाकात हुई और एक कमिटी का गठन हुआ AICC ने किया उसमें माखन साब, वेनुगोपाल जी और एमद पटेल जी सरजस्टे और उस कमिटी का एक काम था और कमिटी जब गठन हुआ उसमें हम सब की बात सुनकर हमारी बातों को accept किया गया और एक रोड में अप्तियार किया गया बहुत सारी बाते उसमें थी मैं उसका उलेक नहीं करूँगा लेकिन कमिटी का गठन हुआ और उसके बात से हम सब ने चाहे वो राजसाबा के चुनाव हो चाहे विधान समा में मद्दान हो पार्टी का प्रचार हो कॉंग्रिस को मजबूत और ताकतर बनाने के लिए हम सभी साथियों ने जी जान से कोशिश की मेहनत की और धाई साल का जो कारेका निकला वो इस बात का प्रतीक है अनुशासन तोड़ने का काम कभी भी किसी में नहीं किया मुझे बहुत कुछ कहा गया करोना गदार निकम्मा आदी और जो ये आरोप परसों लगाए गए ये ढ़ाई साल से मैं आरोप सुन रहा था लेकिन हम अपनी पार्टी को और सरकार की छवी को नुकसान नहीं पहुजाना चाहते थे इसलिए मुझे लगा कि जो प्रकार का भाशन दिया गया मैंने पहली बार देखा कि अपनी सरकार को अपने ही विधायकों को अपने ही नेताओं को बेज़त और बदनाम करने का काम हो रहा है कॉंग्रेस के विधायकों तो बदनाम करने का काम हो रहा है और भाशपा के नेताओं का गुडगान हो रहा है ये समझ से परह इस परकार का जो काम हुआ वो बड़ा गलत है और हम सब लोग जो दिल्ली में गए थे अपनी बात को रखने के लिए किन लोगों पर आरोप लगाए जा रहे हैं ऐसे लोग जो पॉब्लिक लाइफ में तीस, चालिस, पैटालिस साल से हैं तीन दिन पहले मैं बाड़वेर में था सम्मानी हेमराम जी 1980 से विधायक उनकी क्या छवी है मदाता पॉब्लिक उनके छित के लोग उनको अच्छी तरह जानते हैं कि क्या केडिबिलिटी है और क्या पॉब्लिक लाइफ में उनका अब तक अतियास रहा उला साब जिनके स्वर्गी पिता जी 1957 से चुनाव लड़ रहे है बड़े बड़े पदों पर रहे और हेमराम जी ने तो अपने नौजवान बेटे की मौत में और याद में एक छात्रवास बनाया है सौ सौ करोड की जमीन तो उनकी बाड़ मेर में निजी जमीन को उन्हों ने दान किया समाज के लिए लोगों के लिए पैसे खटा करकर 22 क्रोड का होस्टल बनाया देड़ सो बच्चों के लिए गरी बच्चों के पढ़ने के लिए इन सब लोगों पर इस प्रकार के आरोप लगा देना मैं समझता हूँ बहुत गलत है बहुत नंदिनी है और मैं सीरे से इन बेबुनियाद और जूटे आरोपों को नाकारता हूँ बहुत से साथियों को मंत्री बनाया सरकार के अंदर बड़े बड़े पद दिये गए कोई चेर्मेन है कोई कॉपरेशन में मेंबर है कोई पार्टी के पदों पर बैठे है तीन साल हो गए ऐसे लोग जो पब्लिक लाइफ में रहे जिनों में अपना नाम कमाये जिनकी एक साख है उन पर आरोप लगा देना कि आप चंद रुपे में बिग गए मैं इसको बहुत गलत मानता हूँ और तीन साल से कोई कारवाई आप में नहीं करी ये बहुत-बहुत सवाल उठता है साथियों हम दिली में गए अपनी बात को रखा और उसके बाद सारे तक्षियों को संग्यान में लेने के बाद हमारी अद्धक्षा सोनिया गांदी जी ने 25 सितंबर को सम्मानिय माकन साब और सम्मानिय खरगे जी को जैपूर भेजात आप सब जानते हैं वो विधायकों की मीटिंग हो इने ही पाई सोनिया गांदी हमारी पार्टी के अद्धक्ष थी उस समय उनकी जो वेलना हुई उनकी जो मानहानी हुई उनकी जो बेजजिती हुई वो अगद्दारी थी इतने सारे विधायक 20, 30, 40 पता निकिते विधायकों को उनकी इच्छा के खिलाफ असीफ़ दिलवाया गया अपनी सरकार को संकट में खड़ा करा गया बहुत से लोग आरोप लगाते है कि मोदी और शा के कहने पर असीफ़ दिलवा दिये गये अब ये बात मुझे बोले और मैं जाके मंच पर इस बात को बोलूँ ये शोबा देता है क्या तो मुझे लगता है कि अब तक जो हुआ उस घटना करम में वो उस बात को दिखलाता है अनुशासिन हिंता किसने करी पार्टी का डिस्पिन किसने तोड़ा और सही माइन्य में संगधन को और सरकार को कौन मजबूत कर रहा है कौन कमजोर कर रहा है और अपने नेताओं को खुश करने के लिए बहुत सारे लोग तरह तरह की बाते करते हैं कोई किसी की जुगली करता है को किसी जुगली करता है मुझे बहुत सारे लोग आके बहुत सारी बाते बोलते हैं कि यहां हजारो कोड का घोटाला हो गया यह स्कैम हो गया इन्हीं बातों को मैं मंच पर आकर उनका बखान करूं यह शोबह नहीं देता यह गंबी राजनित का परिचे नहीं है इसलिए मैं आप जानते हो पिछले डेड़ साल से चित्थिया लेख रहा हूं देखा आपने कि जिस तरीके से सुचीन पाइलेट हला बोल रहे हैं जिस तरीके से जो है अशुक गहलूत पर सवाल खड़े कर रहे हैं क्या आपको नहीं लगता कि कॉंग्रिस की इसमें करें लाद है आपको नहीं लगता कि उनके जो काड़े करता है उनके नेता पंजाब जैसे हाला थोने वाले हैं और फिर उनके हर होगी तो फिर सुनिया गांधी इस पर एक्षन क्यों नहीं ले रहे हैं यह सवाल इसलिए क्योंकि प्रेस कॉणफेंस करने के बावजूद यह लोग चुप हैं एक तरफ भीपक्ष पूरी तयारी कर रहा है तो आप सथा में होकर भी क्या कर रहा है अब सवाल यह है क वो मौके का फाइदा उठाने के लिए विपक्ष के लिए बहुत शानदार मौका मिला है चाहे वो बीजेपी हो या फिर आमादेपाटी अब जैसे जैसे चुनाब के दिन नस्दीक आ रहे हैं दरशु को देखना परेगा कि आखिर कॉंग्रेस का फैसला क्या होगा क्या व हो रहा है राजिस्तान के स्यासत में कॉंग्रेस को इससे फाइदा होगा यह नुक्सान हमें कॉमेंट कर दो बताएगा देश दुनिया के बैख़बरों के लिए नेक्स्टाइन योज नमस्क्राइब